नमस्कार दोस्तों, welcome to current affairs. दोस्तों, China वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में एक विशाल टेलीस्कोप का निर्माण करने जा रहा है। ये Ghost Particles को डिटेक्ट करेगा जिन्हें न्यूट्रिनो कहा जाता है। साइंटिस्ट का कहना है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा टेलीस्कोप होगा। यहाँ पर आप द इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल देखिए, China to build the world's largest ghost particles detector, what are neutrinos and why do they need to be detected. तो दोस्तों, हम यहाँ पर काफी कुछ डिस्कस करेंगे, सो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल सके। अब यहाँ पर आप मैप में देखिए, ये जो वेस्टर्न पैसिफिक ओशन का जो पार्ट है ये है साउथ China सी। अब साउथ China सी को लेकर कई डिस्प्यूट चल रहे हैं। China क्लेम करता है कि यहाँ पर नाइन डैश लाइन जो है उसके तहत पूरा साउथ China सी उसी का है। तो साउथ China सी के नीचे की साइड में आप देखोगे तो यहाँ पर इक्वेटर के पास बनाया जाएगा ऐसा बताया जा रहा है। ये 11,500 फीट डीप सी के अंडर ये होगा और 2030 तक ये बनकर तैयार हो जाएगा। ये बेसिकली एक डीप सी न्यूट्रिनो टेलीस्कोप है, इसका नाम है ट्राइडेंट और चाइनीज में इसको ओशन बेल भी कहा जाता है। अब Ghost Particle क्या होता है? तो ये Ghost Particles न्यूट्रिनो क्या है ये समझने के लिए पहले हमें एटॉम्स को समझने की जरूरत है। एटॉम से हमारा यूनिवर्स बनता है। कोई भी चीज जिसके अंदर मास है, जैसे कि आप, मैं, कॉफी कप, हर एक चीज एटॉम से बनी होती है। तो लंबे समय तक साइंटिस्ट को ये लगता था कि जो एटॉम्स है ये सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल होते हैं जो एग्जिस्टेंस में है। यहाँ पर कुछ डिस्कवरी हुई, उससे पहले उन्हें कुछ पता नहीं चला कि एटॉम से भी छोटे कुछ Subatomic Particle बने हैं, जैसे कि प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। प्रोटॉन में पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव चार्ज होता है और न्यूट्रॉन में कोई चार्ज नहीं होता। तो Ghost Particle न्यूट्रिनो जो है ये एक प्रकार से इलेक्ट्रॉन है, लेकिन न्यूट्रॉन की तरह उनमें कोई चार्ज नहीं होता है। वो हमारे यूनिवर्स में मोस्ट एबंडेंट पार्टिकल में से है, मतलब कि लगातार आपके आसपास से सेकेंड में ट्रिलियंस ऑफ न्यूट्रिनोज पास हो रहे हैं। आपको दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन ये बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं। जब तक साइंटिस्ट ने ये प्रूफ नहीं दिया कि उनका मास बहुत छोटा होता है, तब तक न्यूट्रिनो लंबे समय तक मासलेस माना जाता था। न्यूट्रिनो एक तो वीक चार्ज होते हैं और ऑलमोस्ट नॉन एग्जिस्टेंस मास होते हैं। इसकी वजह से उनको ऑब्जर्व करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है साइंटिस्ट के लिए। उन्हें सिर्फ तभी देखा जा सकता है जब वो अदर पार्टिकल्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं। वैसे तो अदर पार्टिकल्स के साथ इंटरेक्ट करना लगभग इम्पॉसिबल है, इसीलिए उसे Ghost Particle कहा जाता है। अब क्वेश्चन ये है कि उनको डिटेक्ट कैसे किया जा सकता है। Ghost Particles बहुत रेयरली अदर पार्टिकल्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं, लेकिन बहुत रेयरली मतलब कि कभी नहीं करते ऐसा भी नहीं है। कभी-कभी वो वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं और इसी वजह से China पानी के अंदर अपना घोस्ट मॉलिक्यूल टेलीस्कोप बनाने जा रहा है। इतने डीप ओशन में टेलीस्कोप बनाया जा रहा है ताकि इसके नीचे जो सेंसर्स होंगे और ऊपर से न्यूट्रिनोज जब पास हो रहे होंगे और जब वो वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरेक्ट करेंगे तब उनको डिटेक्ट करने की कोशिश की जाएगी। और जब वो वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो उस समय क्या होता है, तो जब भी वो वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो बाय प्रोडक्ट छोड़ते हैं और वो बाय प्रोडक्ट को कहा जाता है म्यूऑन्स। ये muons flashes of light create करते हैं जिन्हें पानी के नीचे से डिटेक्ट किया जा सकता है, तो साइंटिस्ट वहीं से डिटेक्ट करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल सबसे बड़ा neutrino detecting telescope Madison Wisconsin University का आइस क्यूब टेलीस्कोप है। ये एंटार्क्टिका में आपको देखने को मिलेगा। इस टेलीस्कोप का सेंसर लगभग वन क्यूबिक किलोमीटर तक फैले हुए हैं। अब China जो यहाँ पर साउथ China सी में बनाने जा रहा है उसका नया टेलीस्कोप जिसे ट्राइडेंट कहा जाता है, उसका सेंसर लगभग 7.5 क्यूबिक किलोमीटर तक फैला होगा। साइंटिस्ट का कहना है कि इसकी वजह से न्यूट्रिनोज को डिटेक्ट करना आसान हो जाएगा और वो टेन थाउजेंड गुना ज्यादा सेंसिटिव होगा। मतलब China का ये टेलीस्कोप काफी सारी चीजें रिवील कर सकता है न्यूट्रिनोज के बारे में। अब ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, तो साइंटिस्ट भी इसके बारे में बहुत कुछ नहीं जानती है कि ये एबेंडेंट पार्टिकल्स कैसे एक करते हैं और ये कहाँ से आते हैं। साइंटिस्ट को लगता है कि बिग बैंग के बाद यूनिवर्स में उन्होंने कोई रोल प्ले किया होगा, लेकिन ये सिर्फ एक हाइपोथेसिस है, इसका कोई प्रूफ नहीं है। तो ये न्यूट्रिनो हमारे यूनिवर्स के ओरिजिन को समझने के लिए आवश्यक है, इसीलिए China यहाँ पर इसके बारे में स्टडी करने की कोशिश कर रहा है। तो दोस्तों इसी नोट के साथ वीडियो करते हैं खत्म। उम्मीद है यहाँ पे आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। Thank you for listening.